Hello everyone, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल the divine tarot में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब हैप्पी होंगे, पॉजिटिव फील कर रहे होंगे, पॉजिटिव सोच रहे होंगे। और आज की रीडिंग हम करने जा रहे हैं आपके पार्टनर की सुबह से अब तक की फीलिंग्स, ठीक है। सुबह से वो अब तक आपके लिए क्या फील कर रहे थे, ओवरऑल एनर्जीज को चेक करेंगे, ठीक है। बस एक मिनट, हाँ हो गया ऑलमोस्ट। अच्छा, मैं उन लोगों को बोलूँगी थोड़ा ज़्यादा ध्यान देने के लिए जो लोग एनजाइटी से गुजर रहे हैं, थोड़ा सा आप लोगों को स्ट्रेस हो रहा है, एनजाइटी हो रही है, या किसी तरीके का लाइक ब्लैक मैजिक अगर फील हो रहा है, ब्लैक मैजिक अगर फील हो रहा है तो आप लोग ज़्यादा ध्यान देना। अगर आप लोगों को रीडिंग के बाद थोड़ा सा रिलीफ फील हो तो समझ जाना कि वो थोड़ा सा आपके लिए हीलिंग का काम कर रहा है, यानी कि रीडिंग आपके लिए हीलिंग का काम कर रही है, ठीक है। क्योंकि मैं किसी तरीके का स्पेल कास्ट कर रही थी, मेडिटेशन हो चुका है, रिचुअल कंप्लीट हो रहा है, बस अभी मैं वाटर डाल रही हूँ, ठीक है। एक सेकेंड है, इसको मैं साइड रख देती हूँ। ये आप लोगों को कैसे हील कर सकता है? देखो, समटाइम ये बहुत वर्क करता है, समटाइम बहुत बहुत अच्छे लेवल पे वर्क जो है इसकी होती है, जिससे आपकी हीलिंग वगैरह, लाइक अंदर से आप एग्जॉशन फील करते हैं, ब्रीथिंग इश्यूज फील करते हैं, <coughs> सांस लेने में दिक्कत आती है, कोई भी तरीके के अंदर से लाइक स्ट्रेस होता है या ब्लैक मैजिक फील होता है, तो उस पर ये डेफिनेटली वर्क करता है। हाफ ऑफ the लोगों के लिए ये अक्सर वर्क किया है, ठीक है। But it's up to you, आपके इंटेंशंस पे निर्भर करता है, ठीक है। अच्छा, by the way, spell jar workshop करने जा रहे हैं, आप इंटरेस्टेड होंगे रजिस्टर कर देना, नंबर ऊपर है व्हाट्सएप पे, चार्जेस लागू होंगे उसके लिए 999 रुपीज़। एंड उसमें आप 3 प्रकार के स्पेल जार्स बनाना सीखेंगे। एक जो है लव का, एक होगा अट्रैक्ट लव करने के लिए, एक होगा मनी अट्रैक्ट करने के लिए, एक होगा हीलिंग के लिए, ठीक है। सो आप सीख सकते हो पर्सनली और खुद खुद के लिए डिज़ाइन कर सकते हो। उसका डिफरेंस क्या होता है? उसका डिफरेंस ये होता है कि अगर आप बाहर से कहीं से ले रहे हो तो ज़रूरी नहीं कि वो स्पेल कास्ट हुआ है, वो एक साथ बॉटल्स बनाकर जो है सेल कर देते हैं, आपको 100% उसकी गारंटी नहीं रहती। जब आप पर्सनली खुद अपने लिए जो है स्पेल कास्ट करते हैं, बॉटल्स तैयार करते हैं, तो उस पर आपको भरोसा ज़्यादा रहता है। प्लस मार्केट से लेने जाते हैं 2-2 हज़ार के आपको जो है प्रोडक्ट मिलते हैं, वही चीज़ स्पेल जार्स जो है 2-2 हज़ार की मिलती है, जिसकी कोई अश्योरिटी भी नहीं होती, ठीक है। उस चीज़ को अगर आप घर पर ही बना लें कम प्राइस में तो ज़्यादा अच्छा है। ऐसे आप इन फ्यूचर अगर आप चाहे कि नहीं, आप इससे और भी लोगों की हीलिंग करना चाहते हैं और लोगों को मदद करना चाहते हैं, या घर वालों के लिए सबके लिए बनाना चाहते हैं, घर में आपको लग रहा है कि ये फलाना पर्सन बहुत बीमार रहता है, चलो इसको बना के दे देती हूँ, या घर में लग रहा है कि यहाँ पर नेगेटिविटी है, चलो इसके लिए इसको यूज़ कर लेते हैं, तो आप वो भी कर सकते हैं ना, ठीक है। बहुत सारे लोगों का भला हो सकता है और आप इसको लाइक सेल भी कर सकते हैं, ठीक है। बट मेक श्योर करना अगर आप इसे सेल कर रहे हैं इन फ्यूचर, अगर आप सोच रहे हैं कि नहीं मेरे को इसको एज ए खुद बनाकर जो है सेल करना है, तो ये ध्यान रखना, इंटेंशंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके इंटेंशन साफ हो। यदि आप बिजनेस के पर्पज़ से इसको देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि चलो मैं ना इकट्ठा बनाकर दे दूंगी, इकट्ठा बल्क में बनाकर बस बेचते जाएंगे जो जो मांगेगा, तो ऐसा मत करना, ठीक है। क्योंकि ऊपर वाला देखने वाला देख रहा होता है, वो इस चीज़ को अलाउ नहीं करता। वो सोचता है, वो बोलता है कि अगर आप गलत चीज़ कर रहे हो तो फिर उसका सज़ा भी आपको देर सवेर मिलता है, परिणाम मिलता है, भुगतना पड़ता है। तो अगर आप प्रॉपर और साफ नीयत के साथ सामने वालों को बनाकर दे रहे हो पूरे श्रद्धा से, जो जो रिचुअल्स आपको सिखाए जा रहे हो उस हिसाब से, तो और मतलब आपके मन में ये है कि आप सामने वाले का भला करना चाहते हैं, लाइक आपके मन में ये नहीं कि मेरे को बिजनेस बनाना है, बहुत पैसा कमाना है, भाई मेरा ध्यान पैसे पे ही है। आप प्योर सोल के साथ करते हो तो डेफिनेटली वो आपके लिए भी रिवॉर्डिंग होता है, आपके लिए भी ब्लेसिंग्स बनती हैं, ठीक है। तो सीख सकते हो। मेरे दिमाग में इसलिए आया क्योंकि मैंने देखा मार्केट में लोग इसे बहुत एक्सपेंसिव बेच रहे हैं और पूरा जेन्युइन भी नहीं है, बहुत सारे बल्क में ऐसे लाइक सेल होते रहते हैं। तो आप इसको पर्सनली खुद जब घर पर बनाते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा लाभकारी रहता है। देखो मुझे तो इसका नॉलेज बहुत लंबे समय से है, लेकिन पर्सनली पता नहीं क्यों लगा कि इसको बेचने की जगह लाइक मैं चाहूँ तो बॉटल्स बहुत सारी बेच सकती हूँ और खूब सारा कमा सकती हूँ, लेकिन मैं सोच रही हूँ बेचने से अच्छा इससे अच्छा इसका ज्ञान दे दिया जाए, इसको सिखा दिया जाए तो हर बच्चा अपने अपने घर में खुद कर पाएगा, ये अपने अपने घर में आप लोग जो है खुद बना पाएंगे अपने लिए। इन फ्यूचर भी वो आपको काम आएगा और हो सकता है आप अपने आने वाले पीढ़ी को सिखाएंगे कि चलो यार ऐसे बनाते हैं, इसको ऐसे करते हैं, है ना। छोटा सा इन्वेस्टमेंट करके अगर आप लोग कुछ सीखते हो तो उसमें क्या बुराई है, ठीक है। सिर्फ 999 रुपीज़ का हमने कोर्स रखा है, आपको पे करना है, स्क्रीनशॉट भेजना है टीम को और उसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन हो जाती है। 24 मार्च को जो है ये कोर्स होगा और 11 बजे, ठीक है। So let's start with the reading. Universe guide करें इनके पार्टनर की मॉर्निंग से लेकर अभी तक की फीलिंग्स। मैं आपकी एनर्जीज को भी चेक करूंगी इसमें, ठीक है। आप जिस व्यक्ति से डील कर रहे हो ना, वो व्यक्ति सुबह से बहुत लेज़ी फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा लेजीनेस है। ऐसा लग रहा है कि कुछ ज़्यादा काम करने का मन नहीं कर रहा है या काम पे जाने का मन नहीं कर रहा है, मन थोड़ा सा उदास है। और बहुत स्ट्रांगली ये व्यक्ति के लाइफ में मैरिज दिख रही है, या तो ये मैरिड है या इनके बच्चे हैं, because मुझे बहुत ज़्यादा लोग अराउंड दिखाई दे रहे हैं। मन नहीं है और पता नहीं क्यों यहाँ पर मुझे बेबी गर्ल एनर्जी ज़्यादा दिख रही है। तो या तो इनके पास छोटी सी प्यारी सी गुड़िया है कोई, लाइक बेबी है इनके पास, या ये आपको बेबी गर्ल बुलाते हैं क्योंकि मुझे बेबी गर्ल दिख रहा है। या इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि ये फेमिनाइन एनर्जी में आ चुके हैं, यानी कि ये काफ़ी ज़्यादा एक स्त्री की तरह हो सकता है, ये ऑलरेडी स्त्री हैं या पुरुष हैं, वो तो जेंडर का मुझे आइडिया नहीं, आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग्स नहीं होती। बट यहाँ पर क्लियरली ऐसा लग रहा है कि इनके अंदर फेमिनाइन एनर्जी यानी कि सॉफ्टनेस, सेंसिटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, जिसमें थोड़ा सा इमोशनल हो रहे हैं, थोड़ा सा केयरिंग हो रहे हैं, मदरली हो रहे हैं। ये व्यक्ति ना बहुत ज़्यादा एक ऐसा लग रहा है कि मॉर्निंग में ना ये ऐसे थे, एक आहें भरने वाली एनर्जी होती है ना, ऐसे होता है ना कि मतलब थक गए यार, लाइक एग्जॉस्टेड वाली, वो वाली एनर्जी ज़्यादा है कि एक बोलते हैं ना आहें भर रहे हैं। और ये क्लियरली मुझे दिख रहा है कि इसकी वजह से, क्योंकि क्लियरली आप इनको या तो माइंड में बहुत आ रहे हो पिछले कुछ टाइम में, या तो आप जो है इनको सपनों में दिखते हो, क्योंकि सपनों की एनर्जी है या माइंड की एनर्जी है, सबकॉन्शियस माइंड है ये इनका, जिसमें से दिख रहा है कि ये उस चीज़ को सोच के ऐसे सोच रहे हैं कि ओह यार फिर से, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे कि मॉर्निंग में इन्होंने सपने वपने में आपको देख लिया, जिसकी वजह से ये एग्जॉस्ट हो रहे हैं कि यार फिर से मुझे वो सब चीज़ें क्यों फील होती हैं, या मुझे उस इंसान का ध्यान क्यों आ रहा है। इसकी वजह से बेड से उठने को थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि सुस्ती हो रही है कि नहीं यार काम करने का मन नहीं कर रहा है, थोड़ा सा मायूसी है। आपके पार्टनर क्लियरली ऐसा दिख रहा है कि इस चीज़ को फील नहीं कर पा रहे कि वो डिप्रेस्ड है। कभी कभी होता है कोई डिप्रेशन से गुजरता है ना तो उसे फील नहीं होता है कि वो डिप्रेशन में है, उसे लगता है वो एकदम नॉर्मल लाइफ जी रहा है नॉर्मली, बस उसको कुछ फील ही नहीं होता, ना हंसी ना दुख, और वो धीरे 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 बहुत ज़्यादा एकदम गहराई में, एनजाइटी में चला जाता है, अंधकार में चला जाता है। तो वही वाली एनर्जी है जहाँ पर ये काफ़ी इमोशनली लो फील कर रहे हैं, डिप्रेस फील कर रहे हैं, पर इन्हें एहसास नहीं उस चीज़ का। इनके लिए लाइफ बहुत नॉर्मल है, बट ये अंदर से बहुत लो फील कर रहे हैं। लाइक ऐसा लग रहा है फ्रैंकली स्पीकिंग कोई मोटिवेशन की कमी है इनके जीवन में, मोटिवेशन नहीं है इनकी लाइफ में। जिस मोटिवेशन से ये खुद को बहुत ताकतवर मान लें और बोलते हैं ना उठकर कुछ एनर्जी से काम कर ले, ये कर लेना है, वो कर लेना है, आज ये निपटाना है या आज इस स्तर तक पहुंचना है, ये चीज़ें प्रूव करनी है, उन चीज़ों में थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि एग्जॉस्टेड है और ऐसा लग रहा है कि क्यों करना है, ये चीज़ें मुझे क्यों करनी है, मुझे ही हमेशा ये कार्य क्यों करने हैं। एक होता है ना एग्जॉशन, थकावट, बहुत ज़्यादा इरिटेशन कि यार मैं बहुत थक गया हूँ, मुझसे और नहीं हो रहा है। और इनको सपनों में डेफिनेटली आप देखिए, सपनों में या थॉट्स में हो आप, अर्ली मॉर्निंग थॉट्स में थे आप इनके, लड़का है लड़की है एक मायने नहीं रखता, ये ओवरऑल एनर्जीज़ की मैं बात कर रही हूँ। थॉट्स में है जहाँ पर ये एग्जॉस्ट हो रहे हैं कि यार ये इंसान मुझे आखिर इतना ध्यान क्यों आता है, इस इंसान के बारे में आखिर मेरा माइंड इतना क्यों सोचता है, मैं इसको क्यों नहीं भूल रहा हूँ। एक वो वाला एग्जॉशन है कि अरे यार फिर से, फिर से मुझे उसका ध्यान आ रहा है और उस इंसान को मेरा ध्यान भी नहीं होगा, वो इंसान तो अपनी लाइफ में आगे बढ़ चुका होगा, उस इंसान को तो अपनी लाइफ में जो भी चाहिए वो मिल रहा होगा, और मैं यहाँ पर ऐसे हूँ कि ओ गॉड मैं उसको भूल क्यों नहीं रहा हूँ। तो एक इरिटेशन है, जैसे कि उनको क्लियरली ऐसा लगता है कि यस आपकी लाइफ में तो आप तो नॉर्मल होंगे, आपको क्या इतनी प्रॉब्लम आई होगी, बट इनको कितनी इरिटेशन हो रही है कि ये निकल नहीं पा रहे हैं आपकी वजह से, क्योंकि स्टक एनर्जी है। आपके पार्टनर को फील हो रहा है कि वो बहुत ज़्यादा स्टक हो चुके हैं एक रिश्ते में और एक ऐसा रिश्ता हो चुका है जिससे निकलना चाहते हैं पर निकल नहीं पा रहे। और ऐसा लग रहा है कि जैसे खुद ही खुद को ब्लेम कर रहे हैं कि यार मैं कहाँ फंसा हूँ, मैं निकलना ही नहीं चाह रहा हूँ या निकलने का ट्राई नहीं कर रहा हूँ। ऐसा लग रहा है कि जैसे कि ना आपके रिश्ते में ये खुद समझ नहीं पा रहे हैं कि ये कैसा फील कर रहे हैं, इनको खुद को ही अजीब सा और ऑकवर्ड फीलिंग आ रही है। मोटिवेशन की कमी ये रिप्रेजेंट करता है कि ये व्यक्ति खुश नहीं है अपनी लाइफ में, हैप्पी नहीं है, एक्साइटेड नहीं फील कर रहे किसी भी चीज़ में, कोई चीज़ इन्हें एक्साइट नहीं कर पा रही है, कोई चीज़ इन्हें बेटर फील नहीं करा पा रही है। चाहे जितना भी ये जो बोलते हैं ना प्रयास कर लें तो भी वही बात है, घूम फिर के वही एनर्जी आ जाती है जिससे ये बहुत स्टक और एग्जॉशन फील करते हैं। अगर ये व्यक्ति वर्कआउट्स कर रहे थे तो उन्होंने अचानक से वर्कआउट्स बंद कर दिए हैं, वर्कआउट्स करना बंद कर दिया है, ध्यान नहीं दे रहे हैं आजकल ये वर्कआउट्स पे।
इनकी एनर्जी में बटरफ्लाई बहुत दिख रही है, तो there are chances कि आप दोनों स्पिरिचुअल जर्नी में हैं और ये व्यक्ति अवेकनिंग के एक प्रोसेस से गुजर रहे हैं। क्लियरली मुझे दिखाई दे रहा है कि इनका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, जिसे धीरे धीरे हीलिंग की ज़रूरत है और ये उस प्रोसेस पे डायरेक्टली नहीं जाएंगे, इसलिए पहले थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं ताकि धीरे धीरे इनको रियलाइज़ हो कि इनको अपनी लाइफ को हील करने की ज़रूरत है, इन्हें कुछ करने की ज़रूरत है जिससे ये बेटर फील कर सकें। ये सब आपसे कंसर्न्ड है। इफ़ आपको लग रहा है कि नहीं इससे मेरा कुछ कंसर्न नहीं, नहीं, ये सब आपसे कंसर्न है, इसलिए ये रिफ्लेक्शन मेरे सामने है। यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है कुछ लंबे समय तक किसी से कांटेक्ट नहीं करना चाहते। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी बात करूँ तो ऐसा लग रहा है कि सभी से थोड़ा सा डिस्कनेक्ट रहना चाहते हैं, लंबे समय तक किसी से बात नहीं करना चाहते। जैसे ऐसा लग रहा है कि कहीं भागकर छुप जाना चाहते हैं, लोगों से थोड़ा एक होता है ना दूरियां बनाना चाहते हैं। इनको लग रहा है कि ये बस अब बहुत समय से ना एक ऐसी एनर्जी में है जहाँ पे वो खुश नहीं है। जैसे ऐसा लग रहा है कि उनको अपनी लाइफ में कोई बात की एक्साइटमेंट या खुशी महसूस नहीं हो रही है और उनके लग रहा है कि उनके लाइफ में, उन्हें लग रहा है उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स ही, प्रॉब्लम्स का कोई अंत ही नहीं हो रहा है। वो अपने प्रॉब्लम्स में ऐसा फंस गए हैं कि उन्हें लग रहा है कि इसका कोई अंत नहीं है, मैं चाहकर भी इन चीज़ों से निकल ही नहीं रहा हूँ, मैं तो खुश नहीं हूँ, मैं तकलीफ़ में बहुत ज़्यादा, हर दिन पेन मेरा बढ़ रहा है, हर दिन मेरे को कहीं ना कहीं से निराशा हासिल हो रही है। अब मुझे क्लियरली ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर ना बहुत खुद को बूढ़ा महसूस कर रहे हैं, या बूढ़ी कह लो, लड़की है तो बूढ़ी, ये बूढ़ा अपने आप को बहुत उम्र से बड़ा महसूस कर रहे हैं। इन्हें लग रहा है कि जैसे कि चाहे ये आज 17 के हैं 18 के हैं, लेकिन खुद को ये 50 या 60 का फील कर रहे हैं। इन्हें लग रहा है जैसे कि लाइफ में बहुत जल्दी सब कुछ, इतना लोग तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, इतना सब कुछ ग्रो हो रहा है और ये जैसे कि एकदम से बूढ़े हो गए और इनको लग रहा है कि इनमें ताकत नहीं है चीज़ें करने की, कुछ भी इनमें एक्साइटमेंट नहीं है। क्लियरली इनके सेक्सुअल डिज़ायर्स भी ख़त्म हो चुके हैं, ऐसा लग रहा है फिजिकली भी ये ज़्यादा एक्टिव नहीं है, फिजिकली भी इनकी इच्छाएँ अब इतनी एक्टिव नहीं रही हैं, इनका मन नहीं करता किसी से टच करना, फिजिकल होना या किसी से कनेक्शन में आना। बस ऐसा लग रहा है जैसे आइसोलेशन की एनर्जी ज़्यादा बन रही है आपके पार्टनर की। आपके पार्टनर ने जैसे खुद को आइसोलेट कर रखा है, अपने इमोशंस को, अपनी भावनाओं को, इमोशनल थिंकिंग है। अगर ये ऑफिस भी जा रहे हैं या बिजनेस भी जा रहे हैं तो समझो मन मार के जाते हैं, उसमें कोई मोटिवेशन नहीं होता या काम पे ध्यान नहीं होता या वो वाली बात नहीं होती, जो एनर्जी होती है ना पहली एक वो पावरफुल एनर्जी, वैसा उन्हें फील नहीं हो रहा। आपके पार्टनर का सबकॉन्शियस माइंड आपसे मिलना चाहता है, आपके पार्टनर नहीं, उनका अंतर्मन, उनका अंतर्मन जैसे आपसे मिलना चाहता है, वो आपसे मिलने के लिए तरस रहा है। यानी कि उनकी आत्मा कह लो, उनकी आत्मा जो है वो बहुत डेस्परेटली आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बोलते हैं ना एक कनेक्शन चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं। बट आपके partner in real world, normal world में अगर देखे जाए तो उन्हें इन चीज़ों का या अपनी ही फीलिंग्स का एहसास नहीं है।
वो जैसे कि एक डिनायल होता है ना कि नहीं यार ये इंसान को मैं याद नहीं कर रहा हूँ, ये सब सिर्फ लेजीनेस है, ये सिर्फ मुझे उससे एक एडिक्शन हो गई है, एक आदत लग गई है उसकी जिसको मैं भूल नहीं पा रहा हूँ, ये इसकी वजह से हो रहा है। एक होता है ना डिनायल, वो डिनायल वाली एनर्जी है। ये व्यक्ति उठकर ना आपके लिए स्टैंड लेने से कतरा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे डिनायल है, रिश्ते को लेकर ही डिनायल है, तो स्टैंड कैसे लेंगे। पास में इस इंसान ने आपसे बहुत प्यार किया है, मानो ना मानो ये सत्य है, पास में इन्होंने बहुत प्यार किया है। मैं पास की बात क्यों कह रही हूँ, अभी की क्यों नहीं? Because अभी ऐसा लग रहा है जैसे अभी ये अपनी फीलिंग्स से खुद ही अनजान है। अभी की इनकी फीलिंग्स उनको खुद ही नहीं मालूम कि एग्जैक्टली ऐसा क्यों फील कर रहे हैं या लोग क्यों फील कर रहे हैं, ये अपने ही फीलिंग्स से अनजान है। लेकिन पास्ट में ऐसा दिखाई दे रहा है कि इनका प्यार आपके लिए बहुत ज़्यादा था, ये एक्सट्रीम प्यार करते थे आपसे बहुत ज़्यादा, मतलब आपके साथ हैप्पी थे, एनर्जी थी, खुश थे, बहुत ज़्यादा खुश थे, पैशन था इस रिलेशनशिप में, बहुत एक्साइटमेंट थी। क्लियरली आपके बारे में लोगों को बताते थे खुशी खुशी, लाइक लोगों को पता है, इतने फ्रेंड्स इनके, लाइक कोई ना कोई पहचान वालों को भी आपकी आइडिया रहती थी, बातें होती थी आप लोगों की, एक्साइटमेंट वाली रिलेशनशिप थी। बट अभी ये रिलेशनशिप में जैसे ऐसा लग रहा है ये बहुत डल है और अपनी फीलिंग्स को नहीं समझ पा रहे हैं, और एग्जॉशन है, आइसोलेशन है, डिप्रेशन है, हैप्पी नहीं है आपके पार्टनर। आपके पार्टनर ना सोसाइटी की बहुत सुनते हैं, क्योंकि ऐसा दिख रहा है जैसे ही मैंने फ्यूचर की बात करी तो ऐसा दिख रहा है कि चार लोग क्या कहेंगे, ये चार लोग क्या सोचेंगे, इन चार लोगों को जवाब देना होगा। ये पहले पूछो इनको चार लोग कौन है, इन चार लोगों के घर जाकर ज़रा बात करनी पड़ेगी आपको। पता नहीं क्यों लोग दूसरों के बारे में इतना कंसर्न होते क्यों हैं, मुझे समझ ही नहीं आता। मुझे सबसे ज़्यादा चिढ़ लगती है इस चीज़ से कि यार वो करो ना जो तुम्हारा दिल कहता है, चार लोगों का क्या है। मुझे बार बार बच्चा बहुत दिख रहा है यहाँ पर, पता है, या तो अब आपके घर में कोई बच्चा है या ये कोई बेबी गर्ल ज़रूर है, क्योंकि बार बार मुझे एक बच्चा दिख रहा है। ओके, ये ऐसी एनर्जी है, फ्रैंकली स्पीकिंग अभी मुझे समझ में आ रहा है, ये बच्चे की एनर्जी आपके पार्टनर की है। ये बहुत ज़्यादा बच्चों जैसे हो चुके हैं, मतलब ये अपने इमोशंस को जो डिनायल दे रहे हैं, ये भले शरीर से बहुत लाइक होते हैं ना बड़े हैं या खुद को बड़े बूढ़ा महसूस कर रहे हैं, लेकिन इनका बिहेवियर बहुत बच्चों जैसा है। ये अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा अनस्टेबल वाली एनर्जी में ज़्यादा है। ऐसा लग रहा है क्लियर ही नहीं है इनकी लाइफ में कुछ इनको कि भाई इनको क्या चाहिए, इनको खुद ही नहीं पता। बस ऐसा है कि 10 लोगों के बारे में बहुत कंसर्न्ड है, इसका क्या बोलना है, उसको क्या बोलना है, ये क्या सोचेगा, वो क्या सोचेगी। लक्ष्मी माँ के पैर बने हैं यहाँ पर, रिप्रेजेंट कर रहा है धन लाभ हो सकता है आपको, अचानक से पैसा आएगा आपको, पैसे की बरकत होगी आपको, तिजोरी में पैसा भरने वाला है भाई।
आपकी लाइफ में ना कोई गुड न्यूज़ एक्सपेक्टेड है और ये कुछ ही दिनों में होगी। I am not saying कि इस रिलेशनशिप के रिलेटेड, बट यहाँ पर आप लोगों के लिए ना बहुत प्यारा सा एक बोलते हैं ना एक झंडे जैसी एनर्जी बनी है जो रिप्रेजेंट कर रहा है कि कोई एक बोलते हैं ना ग्रीन सिग्नल और लहराते हुए एनर्जी ज़्यादा है। अचानक से कुछ गुड न्यूज़ मिल सकती है आपको। यूनिवर्स मुझे मेरे व्यूवर्स की एनर्जीज़ का पता है। आप खुद पर फोकस कर रहे हैं अच्छा खासा, आपका ध्यान है खुद पर, आप अच्छे से हैंडल कर रहे हैं खुद को, बट अंदर से थोड़ा सा एग्जॉशन है आपका। और आपका और आपके पार्टनर का हाल काफ़ी हद तक एक जैसा ही है। मतलब ये लोएस्ट एनर्जी आपकी भी है, कभी कभी आप भी ऐसे एकदम से हो जाते हो। आप इनसे बात करना चाहते हो, because मैंने ऐसा देखा कि जैसे कि आप हाथ चला रहे हो और आप ऐसे उनको बोल रहे हो कि यार सुनो, मतलब आप ऐसे लाइक कुछ एक्सप्रेस करना चाहते हो, आपके माइंड में कुछ है जो आप इनसे बोलना चाहते हो। I am not saying कि सिर्फ लव, ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि लव करना चाहते हो या आप इनसे बात करने के लिए मरे जा रहे हो, बट ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके माइंड में ना यही बात चलती है कि अगर ये आएंगे तो आप इन्हें क्या बोलेंगे। आपके माइंड में ना बहुत थॉट्स हैं इनको लेकर, पास्ट और फ्यूचर के रिलेटेड। आप इनसे कुछ बोलना चाहते हो और बहुत पोलाइटली, झगड़ा नहीं करना चाहते, आप बहुत पोलाइटली इनसे बात करना चाहते हैं। कुछ तरीके के ऐसा लग रहा है कि जैसे कि कुछ है आपके माइंड में जो आपको क्लियर करना है, क्योंकि आप मुझे बात करते हुए दिखे सामने, ऐसा लग रहा है कि आप बात करना चाहते हो। अभी के लिए आप ऐसे बात नहीं करना चाह रहे हो कि आप तड़प रहे हो, मरे जा रहे हो कि अरे क्यों बात नहीं कर रहा है। It is just कि आपको लग रहा है कि अगर ये ख़त्म भी होना है रिश्ता, let's say अगर इस रिश्ते में कुछ भी नहीं है, इवन एंड में कुछ रिसीव नहीं होना है, कुछ मिलना नहीं है, पर एटलीस्ट ये इंसान आखिरी बार भी बात ज़रूर करे, बात करे और उस चीज़ को क्लियर करे कि लाइक होता ना कि आप कुछ कहना चाहते हो, आपके मन में बहुत सी बातें हैं जो आप इनको बोलना चाहते हो और बहुत टाइम से आप इस चीज़ के बारे में सोच रहे हैं। ओवरऑल आपका अपने आप पे ध्यान है, आप अपने आप को अच्छे से ध्यान दे रहे हो, फोकस कर रहे हो। हाँ, थोड़ा सा लेज़ी और मोटिवेशन की कमी तो आपके अंदर भी है। दिखाने के आपके बिहेवियर में अलग है, आप मोटिवेशन दिखाने को दिखाते हो, लेकिन अंदर से आप बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा लग रहा है कि धीरे धीरे हील हो रहे हो, स्लोली स्लोली हीलिंग हो रही है आपकी। एकदम से लो हो जाते हो, एकदम से मूड स्विंग्स हो जाते हैं, फिर एकदम से नॉर्मल वापस बैक टू स्क्वायर वन। आप अपनी लाइफ में ना फ्यूचर को लेकर मुझे क्लियरली दिख रहा है कि धीरे धीरे आप बहुत क्लियरली अपना फ्यूचर देख पा रहे हो। धीरे धीरे आपके इंट्यूशंस इतने स्ट्रांग हो रहे हैं कि आप क्लियरली अपना फ्यूचर देख पा रहे हो, आपको समझ में आ रहा है कि क्या होगा और क्या नहीं हो सकता। आप फैक्ट्स समझ रहे हैं, आप धीरे धीरे फैक्ट्स देख पा रहे हैं। अब आप प्रैक्टिकल एक्चुअली बहुत हो रहे हैं, आप लॉजिकल हो रहे हैं, आप प्रैक्टिकल हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है डेफिनेटली आप लो फील करते हैं, बट आप बहुत लॉजिकल और प्रैक्टिकल हो चुके हैं। अब आप सिर्फ दिमाग से सुन रहे हैं और दिमाग की कर रहे हैं। आप रिश्ते में सिर्फ बोलते ना टाइम वेस्ट, टाइम पास करने वाली एनर्जी में नहीं है। क्लियरली लग रहा है कि आप लाइक समझ चुके हैं कि फ्यूचर में क्या एक्सपेक्टेड है। इंट्यूशन आपके बहुत स्ट्रांग है।
आप इंट्यूटिव होते हुए नज़र आ रहे हैं। हीलिंग आपकी चल रही है ऑलरेडी, ऐसा नहीं है कि पर्पसली आप कहीं से करवा रहे हो, बट मन ही मन जो एग्जॉशन है वो धीरे धीरे रिलीज़ हो रहा है, धीरे धीरे आप खुद को बेटर बनाते हुए नज़र आ रहे हो। लो फील करते हो अंदर से, ऐसा नहीं है, बट आप उसको, उस फीलिंग को, उस इमोशन को अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हो बस। आपके पास लेकिन पैसा ज़रूर आने वाला है, धन मेरे को काफ़ी दिख रहा था यहाँ पर, धन ज़रूर आएगा आपको, ठीक है। यहाँ पर क्लियरली जो साइंस मुझे रिफ्लेक्ट हुई है वो पहले बता देती हूँ। मुझे यहाँ पर टॉरस दिखा है, जेमिनी दिखा है, कर्क राशि दिखी है, वृषभ राशि दिखी है, लिब्रा है, वृश्चिक मैंने आपको बोला ना ऑलरेडी, लिब्रा भी है। इनिशियल जो लेटर्स जो ज़्यादा मिले हैं मुझे, ओके यहाँ पे सिंह राशि भी है। जो लेटर्स ज़्यादा मिले ना वो पी है, बी है और आर है, ठीक है, आर है। जो नंबर रिफ्लेक्ट हुए हैं, नंबर है 0। अब ये 0 का पता नहीं क्या मतलब है, शायद 0 से शुरू होगा, फ्रेश स्टार्ट है। और 9 नंबर है, 9 उल्टा है एक्चुअली, तो पॉसिबिलिटी है कि 6 या 9 है, 6 है या 9 है, और 2 है, ठीक है, 2 0 20 भी हो सकता है, ठीक है, 2 है या 20 है, ठीक है। तो ये कुछ नंबर्स और ये एनर्जीज दिखी हैं, ठीक है। बाकी सारी जानकारी अगर आप लोगों को रीडिंग के रिलेटेड चाहिए, लाइक अगर पर्सनल रीडिंग करानी है, स्क्रीन पे डिटेल्स हैं, आप व्हाट्सअप करें। चार्जेबल होती है रीडिंग, फ्री नहीं होती। जैसे ही आप व्हाट्सअप करते हैं आपको चार्जेस पता चल जाते हैं, नहीं तो डीपी पे भी लिखे हुए हैं, ठीक है। उसके अलावा ब्रेसलेट बनवाने हैं तो आप अमित सर को कॉन्टैक्ट करें, he is the best. यहाँ पर उनका भी नंबर है, व्हाट्सअप करें उन्हें और अपने बर्थ डेट्स के अनुसार बनवाएँ, अपने पर्पज़ के अनुसार बनवाएँ। उसके अलावा वर्कशॉप ज्वाइन करनी है, सेम नंबर जो आप लोगों के लिए स्क्रीन पे दिख रहा है उसी नंबर पे आप व्हाट्सअप करें टीम को, वर्कशॉप के बारे में पूछें, वो आपको वर्कशॉप की डिटेल्स भेजेंगे, आप पे कर लें, पे करके स्क्रीनशॉट भेजें और रजिस्ट्री करवा लें, ठीक है। सो अभी के लिए इतना ही, मैं चलती हूँ, अपना ध्यान रखें, मुस्कुराते रहें, बाय, टेक केयर, ओम साई राम।